हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल the exam tak पे। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम लोग एडुटेरिया पब्लिकेशन का वॉल्यूम टू का जो है बिहार एसएससी के लिए प्रैक्टिस शीट नंबर चौदह को कवर करने वाले हैं। इससे पहले हमने जो है ऑलरेडी प्रैक्टिस शीट नंबर एक से तेरह तक डिटेल के साथ कवर कराया है, तो आप लोग अगर अभी तक नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से जो है आप लोग एडुटेरिया पब्लिकेशन का प्रैक्टिस शीट देख सकते हैं। और फ्रेंड, अगर आप लोगों को आप लोगों अगर बिहार के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग जो है एडुटेरिया पब्लिकेशन का बुक जरूर खरीदिए, और अगर नहीं खरीदते हैं तो आप लोग मेरे वीडियो को देख के प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आप लोग जो है वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा, और अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही जो है बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस पर जितने भी अपडेट आएँ या फिर वीडियो अपलोड किए जाएँ उसका नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड, आज के वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड, मैं बता दूं, आप लोग जो है वीडियो में क्वेश्चन देखिएगा और सेट साथ ही लगाते चलिएगा, साथ ही आप लोगों को कमेंट में जवाब देते जाना है जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता है, और लास्ट में आपको जो है ये बताना है कि आपने जो है कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि किस पंचवर्षीय योजना में मानव संसाधन के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है? मानव संसाधन के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता जो है ये आठवीं पंचवर्षीय योजना में दी गई है, और आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल जो कि उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक रहा था। फ्रेंड, मैं बता दूं, अगर आप लोगों को जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो उसका जो है जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, और अपने जो है लास्ट में बताना है आपको कि आपने कितने क्वेश्चन जो है सही अटेम्प्ट किए हैं, ये सभी जो है आप लोग कमेंट में जवाब दीजिएगा। अगला है कि जब सकल घरेलू उत्पाद में से उत्पादन की प्रक्रिया में जो है प्रयुक्त मशीन और पूंजी के मूल्य में आई कमी को घटा दिया जाता है तो इसे जो है क्या कहते हैं? इसमें घटाने पे जो है ये निब्बल घरेलू उत्पाद, निब्बल घरेलू उत्पाद जो है ये निकलता है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, निब्बल, सॉरी यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, निब्बल घरेलू उत्पाद। जब सकल घरेलू उत्पाद में से उत्पादन की प्रक्रिया में प्रयुक्त मशीन और पूंजी के मूल्यों में आई कमी को जो है घटा दिया जाता है तो ये जो है निब्बल घरेलू उत्पाद निकल कर आता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी से संबंधित है? मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी से संबंधित जो है ये फिलिप्स वक्र है। फिलिप्स वक्र ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिलिप्स वक्र जो कि मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी से संबंधित है, और ये जो है यह दर्शाता है कि मुद्रास्फीति कम होने से बेरोजगारी बढ़ती है तथा मुद्रास्फीति अधिक होने से जो है बेरोजगारी घटती है। अगला है कि लाइकेन में कवक और शैवाल के मध्य सहजीवी संबंध कहलाता है। लाइकेन में कवक और शैवाल के मध्य जो है सहजीवी, ये हेलोटिज्म कहलाता है। हेलोटिज्म ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पेड़ के छालों पर उगने वाले लाइकेन को जो है कार्टिकोल्स कहते हैं। तो ये सारे बिंदु को आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है। कोशिका की बात करें तो कोशिका जो है ये कोशिकाओं का आकार और आमाप विशिष्ट कार्य से संबंध होते हैं। ये जो है कथन ये बिल्कुल सही है, ये कोशिका के आधार पर जो है कार्य करता है। कुछ कोशिकाओं में जो है बदलते आकार होते हैं, सही बात है ये भी कि कुछ कोशिकाओं में जो है आकार जो है ये बदलते हैं। प्रत्येक कोशिका में कार्य निष्पादन की अपनी क्षमता होती है, सभी कोशिका के जो कार्य का निष्पादन होता है उसकी जो है अपनी क्षमता होती है। तो ये भी कथन जो है ये सही है, यहाँ पे सही नहीं पूछा था। सभी शरीर ऊतकों में से एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान रहती है, ये बात जो है ये बिल्कुल गलत है। सभी कोशिकाओं में जो है सभी प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान रहती है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नहीं पूछा था कि सभी शरीर के ऊतक में जो है एक ही प्रकार की कोशिकाएं नहीं रहती बल्कि विभिन्न विभिन्न प्रकार के रहते हैं। अगला सबसे छोटा जीव जो कि स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है, ये है माइटोप्लाज माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइकोप्लाज्मा जो कि सबसे छोटा जीव है जो कि स्वयं विकास एवं प्रजनन में समर्थ है। माइकोप्लाज्मा ऐसे जीवधारी है जिनमें जो है कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। ये जो है सबसे छोटी जीवित कोशिकाएं हैं जो कि ऑक्सीजन के बिना भी जीवित रह सकती है। अनेक माइकोप्लाज्मा प्राणियों और पादपों के लिए जो है रोगजनक होती है। अगला है, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक जो है जीव शरीर में एक सुरक्षात्मक ऊतक का कार्य करता है? ये जो करता है ये करता है एपिथेलियमी ऊतक, एपिथेलियमी ऊतक ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है गुणसूत्र में क्रोमैटी क्रोमैटिज्म जिस बिंदु पर जो है संलग्न होते हैं उस बिंदु को क्या नाम दिया गया है? ये जो है सेंट्रोमियर दिया गया है, सेंट्रोमियर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, भ्रूण को एक विशेष ऊतक की सहायता से जो है माँ के रक्त से पोषण प्राप्त होता है। ये जो पोषण प्राप्त होता है ये गर्भनाल के द्वारा होता है, गर्भनाल ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भ्रूण को एक विशेष ऊतक गर्भनाल की सहायता से जो है रक्त का पोषण प्राप्त होता है। भ्रूण से जो है पोषण जरायु एवं जो है अपरा द्वारा प्राप्त होता है। अगला है कि मानव में बैक्टीरिया के संक्रमण को रोकने के लिए सबसे सरल इलाज कौन सा है? सबसे सरल इलाज जो है ये एंटीबायोटिक्स है, एंटीबायोटिक्स ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मानव में बैक्टीरिया के संक्रमण को रोकने के लिए सबसे अच्छा जो है और आम खास इलाज जो है ये एंटीबायोटिक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा जो है कथन ये गलत है? गलत कथन कथन यहाँ पे चूज करना है। पहला है कि टमाटर में लाल रंग का कारण लाइकोपिन है, ये बात सही है। लाल रंग का कारण टमाटर में जो है ये लाइकोपिन है। सेब का लाल रंग का कारण एंथोसाइनिन है, ये भी कथन जो है ये सही है। लाल मिर्च के जो है लाल होने का कारण ये कैप्सेसिन है, तो ये भी कथन जो है ये सही है। पपीते के पीले रंग का होने का कारण सोलेनिन है, ये जो कथन है ये बिल्कुल गलत है। पपीते का पपीते का जो है रंग, ये जो है पपीते का रंग जो है ये पीला रंग जो है पीला रंग होता है ये कैरी कैजेंथिन के कारण होता है, तो ये ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नहीं पूछा था तो। अगला कि श्वेत फास्फोरस अंधेरे में किस कारण से दीप्त होता है? श्वेत फास्फोरस की बात करें तो ये जो है अंधेरे में मंद ऑक्सीकरण के कारण जो होता है ये दीप्त होता है यानी उज्जवल होता है। तो इसका right answer option number B हो जाएगा, मंद ऑक्सीकरण के कारण जो है ये दीप्त होता है। अगला है कि मिथाइल ऑरेंज का क्षारीय विलयन का रंग होता है। मिथाइल ऑरेंज के क्षारीय विलयन का रंग की बात करें तो इसका रंग जो है ये पीला होता है, पीला। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और लिटमस जो कि लाल, अम्लीय लाल होता है, क्षारीय नीला होता है और उदासीन में जो है बैगनी होता है। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज जो है ये डी ब्रोगली के द्वारा किया गया। डी ब्रोगली ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पॉजिट्रॉन की खोज जो कि एंडरसन के द्वारा किया गया, न्यूट्रॉन की खोज जो कि पॉली के द्वारा किया गया। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। डॉपलर प्रभाव निम्न में से किसके लिए जो है लागू होता है? डॉपलर प्रभाव की बात करें तो ये जो है सापेक्ष गति के लिए जो है लागू होता है। सापेक्ष गति ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के मध्य एक बिंदु होता है जिसे जो है क्या कहते हैं? इसे जो है ध्रुव या फिर पोल कहा जाता है। तो ध्रुव ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक गोलीय दर्पण के परावर्ती पृष्ठ के मध्य जो बिंदु होता है उसे ध्रुव कहते हैं। दर्पण के वक्रता केंद्र एवं ध्रुव को मिलाने वाली रेखा जो है दर्पण का प्रधान अक्ष रेखा कहलाती है। फोकस दूरी जो कि वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग जरूर याद रखिएगा। और फ्रेंड अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। अगला, किसी चालक में विद्युत धारा द्वारा उत्पन्न ऊष्मा को किस रूप में निरूपित करते हैं? उत्पन्न ऊष्मा को जो है ये एच बराबर आई स्क्वायर आर टी से निरूपित करते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। जब किसी चालक के प्रतिरोध धारा बहने के रुकावट डालता है तो इसमें जो गतिशील इलेक्ट्रॉन निरंतर जो है चालक के परमाणु से टकराते हैं तथा इस प्रक्रिया में अपनी ऊर्जा चालन के परमाणुओं को स्थानांतरित करते हैं, जिसके कारण जो है चालक का ताप बढ़ जाता है। चालक के ताप बढ़ने से इस घटना को जो है विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। किसी चालक में विद्युत धारा द्वारा उत्पन्न ऊष्मा जो है यानी हीट बराबर होता है I square into R T, जो कि जूल में होता है। ऊष्मा का ऐसा मात्रक जो कि जूल में होता है। एच यहाँ पे उत्पन्न ऊष्मा कहलाता है। और आई की बात करें तो आई, आई जो है ये चालक में बहने वाली धारा है, आर जो कि चालक का प्रतिरोध है और टी जो है धारा में बहने वाला समय है। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि यांत्रिक ऊर्जा किसके बराबर है? यांत्रिक ऊर्जा की बात करिए जो है गतिज ऊर्जा प्लस अस्थितिज ऊर्जा के बराबर है। जिसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गतिज ऊर्जा प्लस अस्थितिज ऊर्जा। और अस्थितिज ऊर्जा बराबर होता है एम जी एच। और गतिज ऊर्जा पूछे तो गतिज ऊर्जा का सूत्र है हाफ एम वी स्क्वायर। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा घोल जो है विद्युत का चालन नहीं है? विद्युत का चालन की बात करें तो सोडियम हाइड्रोक्साइड घोल विद्युत का चालन है, एसिटिक एसिड घोल विद्युत का चालन है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड घोल ये जो है विद्युत का चालन है, परंतु ग्लूकोज घोल ग्लूकोज घोल जो है ये विद्युत का चालन नहीं है। अगला है कि एक पिकोमीटर के बराबर होता है। एक पिकोमीटर की बात करें तो एक पिकोमीटर के बराबर जो है ये दस पर पावर माइनस बारह मीटर होता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दस पर पावर माइनस बारह मीटर। एटोमीटर पूछे तो दस पर पावर माइनस अठारह मीटर होता है। नैनो जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है दस पर पावर माइनस नौ मीटर।
टेरामीटर पूछे तो टेरामीटर दस पर पावर बारह मीटर होता है और एक पेटामीटर पूछे तो ये जो है दस पर पावर पंद्रह मीटर होता है। अगला है कि कार्नोटाइन किसका अयस्क है? कार्नोटाइन की बात करें तो कार्नोटाइन जो है ये यूरेनियम का अयस्क है। यूरेनियम ऑप्शन डी इसका राइट आंसर जगह। यूरेनियम को जो है आशा धातु भी कहा जाता है। भारत में यूरेनियम का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है ये झारखंड है, जो कि जादूगोड़ा झारखंड का राज्य है। पिच ब्लेड जो कि यूरेनियम धातु का अयस्क है, बॉक्साइट एल्युमिनियम धातु का अयस्क है। तो ये सारे बिंदु को आप लोग याद रखिएगा। अगला निम्नलिखित में से किसे जो है पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है? पिक्रिक पिक्रिक अम्ल की बात करें तो ये जो है ट्राइनाइट्रोफिनॉल को कहा जाता है। ट्राइनाइट्रोफिनॉल को पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि धूप चश्मों के लेंस में किस कांच का प्रयोग किया जाता है? धूप चश्मों की लेंस की बात करें तो इसमें जो है क्रुक्स कांच का प्रयोग किया जाता है। क्रुक्स कांच ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह जो पराबैंगनी किरण से होने वाली हानि को जो है बचाता है। फ्लिंट कांच का उपयोग जो है कैमरा, दूरबीन, लेंस, विद्युत बल्ब ये सभी में फ्लिंट कांच का प्रयोग किया जाता है। पायरेक्स कांच का उपयोग जो है प्रयोगशाला के उपकरण बनाने में किया जाता है और प्रकाशीय कांच का उपयोग जो है चश्मा, सूक्ष्मदर्शी, टेलीस्कोप एवं प्रिज्म बनाने में किया जाता है। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। अगला कि पीतल किसकी मौजूदगी में जो है निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाती है। ये जो रंगहीन हो जाती है ये हाइड्रोजन सल्फाइड के रहने पे हो जाती है। तो हाइड्रोजन सल्फाइड ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। पीतल जो है हाइड्रोजन सल्फाइड की मौजूदगी में निरंतर रहने से जो है रंगहीन हो जाती है, जैसे कि पीतल, कॉपर प्लस जिंक का उपयोग बर्तन बनाने में किया जाता है। अगला है अगला है हीरा और ग्रेफाइट में मुख्य अंतर है। हीरा और ग्रेफाइट की बात करें इसमें मुख्य अंतर जो है चतुष्फलकीय संरचना एवं षष्टकोणीय संरचना, ये जो है हीरा और ग्रेफाइट का मुख्य अंतर है। अगला कि गैसीय तत्वों में सबसे भारी कौन है? गैसीय तत्वों में सबसे भारी की बात करें तो सबसे भारी जो है ये रेडॉन है। रेडॉन ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि सबसे प्रबल उपचायक जो कि फ्लोरीन है और पोलोनियम की बात करें तो ये जो है सर्वाधिक समस्थानिक जो कि सत्ताईस होते हैं। जेनॉन जो कि स्ट्रेजर गैस भी कहा जाता है। अगला है कि एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े होते हैं क्या कहलाते हैं? ये जो है एल्कीन कहलाते हैं। एल्कीन ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक हाइड्रोकार्बन जिसमें जो है कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े हो ये जो है एल्कीन का कहलाता है। एल्कीन ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और एक एल्कीन का रासायनिक सूत्र की बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C N H two N. Alkane पूछे तो एल्केन जो होता है C N H two N plus two होता है और और अगर पूछे एल्काइन पूछे तो C N H two N minus two हो जाएगा। अगला है कि एक हाइड्रोकार्बन जिसमें जो है ये तो हो गया। अगला है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच के बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि यह जो है अभिक्रिया कर लेता है। ये अभिक्रिया इसलिए करता है कि कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से जो है ये अभिक्रिया कर लेता है, इसलिए जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की जो है बोतल में नहीं रखा जाता है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है।
नुनीज की बात करें तो नुनीज जो है ये पुर्तगाल में स्थित है। नुनीज जो है ये पुर्तगाली व्यक्ति हैं। मार्को पोलो इटली और निको निकोलो डी कॉन्टी जो कि इटली के हैं। डोमिंगो पायस की बात करें तो ये तुर्की के नहीं बल्कि बल्कि ये जो है पुर्तगाली हैं। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर जगह नहीं पूछा था, डोमिंगो जो कि पुर्तगाली हैं। अगला है कि सातवाहन शासक यज्ञश्री सतकर्णी जो कि एक सौ पैंसठ से एक सौ चौरानवे ईस्वी के सिक्कों पर जो है किसका चित्र अंकित है? इसमें सिक्कों पर जो है जहाज का चित्र अंकित है, जहाज, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि जल यात्रा और समुद्र व्यापार के प्रति उसके प्रेम का परिचायक था। अगला है कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा भारत उत्तर भारत के जीत गए जीते गए राज्यों में निम्नलिखित में से कौन सा जो है शामिल नहीं है? इसमें जो है जीते गए राज्य में गुजरात शामिल है, रणथंभौर शामिल है, जैसलमेर शामिल है, परंतु कश्मीर और द्वार समुद्रम ये दोनों राज्य जो है अलाउद्दीन खिलजी द्वारा उत्तर भारत में जीते गए राज्यों में से नहीं है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला है कि सिख धर्म से संबंधित निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। गुरु नानक के उत्तराधिकारी गुरु अंगद थे, ये जो है कथन बिल्कुल सही है। गुरु नानक के उत्तराधिकारी जो कि गुरु अंगद थे। गुरु ग्रंथ साहिब की रचना गुरुमुखी लिपि में हुई है, ये भी कथन जो है सही है। खालसा पंथ की स्थापना गोविंद सिंह के द्वारा किया गया है, गुरु गोविंद सिंह के द्वारा जो है खालसा पंथ की स्थापना की गई है, तो ये भी कथन जो है बिल्कुल सही है। इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक दो तीन सभी। अगला है कि ताम्र ताम्रपाषाण ताम्रपाषाणिक संस्कृति में निम्नलिखित में से किस पशु का साक्ष्य प्राप्त नहीं होता है? इसमें साक्ष्य प्राप्त जो है, इसमें साक्ष्य प्राप्त है गाय का, सुअर का और ऊँट का, लेकिन घोड़ा का इसमें जो है साक्ष्य प्राप्त नहीं है। तो घोड़ा ऑप्शन से इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें जो है गाय, घोड़ा, सॉरी गाय, भेड़, बकरी, सुअर, भैंस, ये सभी जो है ये ताम्रपाषाणिक संस्कृति से संबंधित है, परंतु घोड़ा जो है इससे संबंधित नहीं है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पे नहीं पूछा है। सुरकोटदा जो कि गुजरात में स्थित है, चन्हुदरो जो कि सिंध प्रांत में स्थित है और सुतका गेंडोर जो कि बलूचिस्तान में संबंधित है। लेकिन धौलावीरा की बात करें तो धौलावीरा जो है ये धौलावीरा ये जो है राजस्थान में नहीं है। धौलावीरा की बात करें ये जो है गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा नहीं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है? यहाँ फिर से नहीं पूछा है, तो आप लोग नहीं पे जो है जरूर ध्यान दीजिएगा। पहला शिलालेख में जो है ये पशु बलि की निंदा की गई है, तो ये कथन जो है सही है। चौथा शिलालेख की बात करें तो चौथा शिलालेख में जो है भेर घोष की जगह धम घोष का घोषणा की गई है, ये भी जो है ये भी सही है। छठा शिलालेख की बात करें तो छठा शिलालेख में जो है आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है और यहाँ पे तीर्थ यात्राओं का उल्लेख, ये जो कथन है ये गलत है। नौवां शिलालेख में जो है शिष्टाचार का उल्लेख किया गया है, तो ये भी जो है सही है। यानी इसमें नहीं पूछे तो छठा शिलालेख, छठा शिलालेख में जो है ये आत्मनियंत्रण की शिक्षा पर बल दिया गया है।
अगला है कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल जो है ये वारेन हेस्टिंग्स थे। वारेन हेस्टिंग्स ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि 1780 से 84 के बीच हुआ था, इस समय भारत का गवर्नर जनरल जो कि वारेन हेस्टिंग था और सत्रह सौ चौरासी में ये जो है मंगलौर की संधि के द्वारा जो है युद्ध की समाप्ति हुई थी। अगला कि मुगल साम्राज्य के पतन के दौरान निम्नलिखित में से जो है किस स्थान पर बसे हुए अफगानियों ने मुगल शासन के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था? ये जो विद्रोह किया था ये रुहेलखंड, रुहेलखंड यहाँ जो है विद्रोह किया था। तो रुहेलखंड, रुहेलखंड ऑप्शन ए इसका, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुगल साम्राज्य के पतन के दौरान रुहेलखंड में जो है बसे हुए अफगानियों ने मुगल शासक के विरुद्ध जो है विद्रोह कर दिया था और मुगलों और रुहेलखंड के अफगानियों के बीच जो है पहली बार संघर्ष ये जो है मुद्दाकरण शाह के समय में शुरू हुआ था। ये जो है संघर्ष मुख्यतः उत्तराधिकारी की समस्या को लेकर जो है हुआ था। अगला है कि सप्त क्रांति यानी सात क्रांतियों का समाजवादी विचार किसके द्वारा जो है प्रस्तावित किया गया? सप्त क्रांति की बात करें, ये विचार जो है ये राम मनोहर लोहिया के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। तो राम मनोहर लोहिया ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अंतर्गत जो है पुरुष, महिला, जाति, रंग आदि के आधार पर जो है भेदभाव को समाप्त करने पर बल दिया गया था। अगला है कि कलकत्ता के प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना जो है किसने किया था? हिंदू कॉलेज की स्थापना जो कि कलकत्ता में है, इसकी स्थापना जो है डेवियर हेयर के द्वारा किया गया था। डेवियर हेयर ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी स्थापना जो है ये 1817 ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न है कि कलकत्ता में उन्नीस सौ उनचालीस से चालीस के दौरान सुभाष चंद्र बोस ने हॉलवेल स्मारक को नष्ट करने के लिए किसके साथ जो है मैत्री की थी? ये जो मैत्री किए थे ये किए थे मुस्लिम लीग के साथ। मुस्लिम लीग ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल वापस आने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने मुस्लिम लीग से संपर्क स्थापित किया और एक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का निर्णय लिया। इस आंदोलन का उद्देश्य कलकत्ता के हॉलवेल स्मारक को नष्ट करना था, जो कि ब्लैक हॉल त्रासदी के याद को जो है दिलाना था, इसे जो है याद दिलाना था। अगला कि भारत के संविधान में सम्मिलित आपातकालीन उपबंध जो है किस देश से लिया गया है? आपातकालीन उपबंध जो कि जर्मनी के संविधान से लिया गया है, तो जर्मनी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि भारतीय संविधान में नागरिकों के लिए मौलिक अधिकार का वर्णन अनुच्छेद से अनुच्छेद तक है। मौलिक अधिकारों का वर्णन जो है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक है। और भाग की बात करें तो भाग जो है भाग तीसरा में है। ये सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। और इसमें जो है मौलिक अधिकार के संविधान को मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। वर्तमान समय में संविधान में जो है मूल छह मौलिक अधिकार हैं। समता का अधिकार जो कि 14 से 18, स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 से 24, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार 29 से 30 और संवैधानिक उपचार का अधिकार जो कि अनुच्छेद 32। अगला है कि भारत में संसदीय प्रश्न पूछने का प्रक्रिया सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा जो है शुरू किया गया? ये जो शुरू किया गया है ये भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के द्वारा शुरू किया गया है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। संविधान के विषय सूचियों में दिए गए विषयों के जो है अतिरिक्त विषयों का कानून कौन बना सकता है? ये जो बना सकता है ये संसद बना सकता है। संविधान के अनुच्छेद जो है 248 के अंतर्गत संसद की अवशिष्ट विधायक शक्तियां के बारे में प्रावधान है। इसके अनुसार जो है संसद को किसी ऐसे विषय के संबंध में जो कि समवर्ती सूची या फिर राज्य सूची में उल्लेखित नहीं है, इस, इसमें जो है विधि बनाने की यानी कानून बनाने की अनन्य शक्तियां जो है संसद को प्राप्त है। अगला निम्नलिखित में से कौन सा जो है भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? भारतीय संविधान के दर्शन की बात करें तो कल्याणकारी राज, समाजवादी राज, राजनैतिक समानता, लेकिन इसमें जो है साम्यवादी राज ये जो है ये नहीं है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, साम्यवादी राज। अगला है कि भारत में न्यायिक पुनरावलोकन जो है पुनरावलोकन की संकल्प किस देश के संविधान से लिया गया है? न्यायिक पुनरावलोकन का ये जो है ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन जो है इसकी संकल्पना संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसके अलावा प्रस्तावना का के शब्द जैसे कि हम भारत के लोग, मूल अधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पद से हटाने जाने की प्रक्रिया, राष्ट्रपति का महाभियोग, जनहित याचिका, ये सभी जो है ये सभी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला के चुनाव प्रक्रिया में शामिल होने वाला शामिल होने के लिए जो है कोई धर्म, नस्ल, जाति अथवा लिंग के आधार पर आयोग नहीं होगा। ये जो है प्रावधान किस अनुच्छेद में वर्णित है? ये जो प्रावधान है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो तीन सौ पच्चीस में इसका वर्णन मिलता है। इसके तीन सौ पच्चीस के अनुसार जो है चुनाव प्रक्रिया में शामिल होने के लिए कोई भी व्यक्ति धर्म, नस्ल, जाति अथवा लिंग के आधार पर अयोग्य नहीं होगा अथवा जो है इन्हीं आधारों पर शामिल होने का दावा भी जो है नहीं कर सकता है। अगला कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो प्रावधान है ये प्रावधान है छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि 2002 में हुआ था। इसमें जो है छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान दिया गया है और इसके जो है इसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के क में मिलता है। ये छियासीवें संविधान संशोधन और ये कब हुआ था? तो ये जो है 2002 में हुआ था। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा जो है अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है? अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा जो है ये बेंगुएला की जलधारा है। बेंगुएला की जलधारा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि गल्फ स्ट्रीम, फ्लोरिडा तथा इरमिंजर ये जलधारा जो है ये अटलांटिक महासागर की गर्म जलधारा है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट के अंतर्गत शामिल है? पश्चिमी घाट की बात करें तो पश्चिमी घाट में जो है अन्नामलाई, नीलगिरी और कार्डमम, ये तीनों जो पहाड़ियाँ हैं ये पश्चिमी घाट में स्थित है। तो इसका राइट आंसर जो है एक, दो और चार, यानी ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी घाट की प्रमुख पहाड़ियाँ जो है सह्याद्री, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम जो कि इलायची पहाड़ियाँ कहलाता है, ये सभी जो है पश्चिमी घाट की पहाड़ियाँ हैं। और पूर्वी घाट की प्रमुख श्रेणी जो कि जवादी पहाड़ियाँ, पालकोंडा श्रेणी, नल्ला मल्ला पहाड़ियाँ और महेंद्रगिरी पहाड़ियाँ, ये सभी पूर्वी घाट की पहाड़ियाँ हैं। अगला है कि द्वितीय हरित द्वितीय हरित क्रांति के उद्देश्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कथनों पर जो है विचार करना है। द्वितीय हरित क्रांति में जो है कृषि को धारणीय बनाना था और मिट्टी की उर्वरता बनाए रखना था, साथ ही इसमें जो है जैविक खाद का प्रयोग करना था। ये सभी जो है द्वितीय हरित क्रांति का उद्देश्य था। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक, दो और तीन तीनों सही है। अगला कि लौह खनिजों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कथनों पर विचार करना है। इसमें जो है लौह अयस्क, मैग्नीज और क्रोमाइट लौह खनिज है, ये जो बिल्कुल सही है। लौह अयस्क जो है मैग्नीज और क्रोमाइट लौह खनिज है। हेमाटाइट और मैग्नेटाइट भारत में पाए जाने वाला लौह अयस्कों में से सबसे प्रमुख है, ये बिल्कुल सही है। हेमाटाइट और मैग्नेटाइट जो है ये भारत में पाए जाने वाला लौह अयस्कों में से सबसे प्रमुख है। अगला कथन है कि दुर्ग में डल्ली और राजहरा देश में लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदानें हैं। ये कथन जो है ये कथन भी सही है। दुर्ग में जो है डबली और राजहरा देश में लौह अयस्क के प्रमुख खदानें हैं। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक, दो और तीन, तीनों सही। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 53, ज्वालामुखी से निकलने वाली धूप और राख सामग्री को किस रूप में जो है कहा जाता है? इससे जो है निकलने वाली धूल और राख सामग्री की बात करें तो ये जो है पायरोक्लास्टिक, पायरोक्लास्टिक जो कि ऑप्शन नंबर ए पायरोक्लास्टिक कहलाता है। ज्वालामुखी से निकलने वाली धूल और राख सामग्री को पायरोक्लास्टिक के रूप में जाना जाता है। ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत जो है लावा के अतिरिक्त गर्म गैस, राख, तरल पदार्थ ये सभी जो है पृथ्वी की सतह पर पहुंचता है, इसे जो है पायरोक्लास्टिक कहते हैं। ज्वालामुखी क्रिया में सबसे अधिक जो है वाष्प, जलवाष्प गैस निकलती है। अगला है कि वैसे भूकंप जिनका जो है केंद्र 300 किलोमीटर से अधिक की गहराई पर हो कहलाते हैं। ये जो कहलाते हैं ये पातालीय भूकंप कहलाते हैं। पातालीय भूकंप ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अधिकांश पातालीय भूकंप जो है इसका उद्गम 500 से 700 किलोमीटर की गहराई के बीच होता है। अगला कि महासागर की खड़ी घाट में तीव्र लवणता परिवर्तन के क्षेत्र के रूप में जो है निम्नलिखित में से किसे जाना जाता है? ये जो जाना जाता है ये हाइलोक्लाइन जाना जाता है। हाइलोक्लाइन ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। महासागरीय जल में 300 मीटर से 1000 मीटर की गहराई तक लवणता में जो है तीव्र परिवर्तन होता है। इस परत को जो है हाइलोक्लाइन की संज्ञा दी गई है। महासागरीय जल की औसत लवणता जो है ये 35% होती है। तो ये सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। और अगला प्रश्न है कि जीवों के निम्नलिखित प्रकारों का इसमें जो है प्रकारों पर विचार करना है।
इसमें जो है उपर्युक्त में से जीवों को महासागरों की आहार श्रृंखलाओं में प्राथमिक उत्पाद कहा गया है। प्राथमिक उत्पाद जो है इसमें होगा साइनोबैक्टीरिया और डाइटम, ये दोनों जो है प्राथमिक उत्पाद होगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दो और तीन। अगला है कि राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस की बात करें तो ये जो है प्रत्येक वर्ष दो दिसंबर को मनाया जाता है। और एक दिसंबर की बात करें तो एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है। ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस, इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस और सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। अगला है कि लिबोरो, लिबोरो किस खेल की शब्दावली है? लिबोरो की बात करें ये जो है वॉलीबॉल की शब्दावली है, वॉलीबॉल ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और वॉलीबॉल में टोटल खिलाड़ियों की संख्या जो होती है ये छः होती है। अगला कि येलो बुक किस देश की सरकारी रिपोर्ट या फिर प्रकाशन दस्तावेज है? येलो बुक की बात करें ये जो है फ्रांस की फ्रांस की सरकारी रिपोर्ट है, रिपोर्टर है या फिर ये जो है प्रकाशन दस्तावेज है। तो फ्रांस ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि व्हाइट पेपर पूछे तो ये जो भारत के है और ब्रिटेन सरकार की किसी विशेष विषय पर रिपोर्ट प्रकाशन का होता है व्हाइट पेपर। अगला प्रश्न है कि जैव विविधता में परिवर्तन होता है। जैव विविधता में परिवर्तन की बात करें तो जैव विविधता में परिवर्तन जो होता है ये भूमध्य रेखा रेखा की तरफ बढ़ती है। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ना। जैव विविधता भूकंप रे भूमध्य रेखा, सॉरी यहाँ पे भूमध्य रेखा था। जैव विविधता जब भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ती है, जैव विविधता पृथ्वी का समान रूप से वितरित जो है नहीं है। सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाई जाती है। इसका कारण यह है कि यहाँ पे जो है गर्म जलवायु, अधिक वर्षा एवं जो है पादप तथा प्राणियों के विकास के लिए अनुकूलतम दशाएं जो है पाई जाती है भूमध्य रेखा रेखा पे, तो यहाँ जो है जैव विविधता अधिक होती है। अगला है कि रामसर सम्मेलन संरक्षण निम्नलिखित में से रामसर सम्मेलन संरक्षण निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रामसर सम्मेलन संरक्षण की बात करें तो ये जो है ये संबंधित है नम भूमि से, नम भूमि ऑप्शन से इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो है दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को इसमें जो है बैठक के बाद कन्वेंशन के नींव पड़ी। साथ ही जो है वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में ये जो है पूर्ण रूप से क्रियान्वित हुआ था। रामसर में हुई बैठक के कारण ही जो है इसे रामसर कन्वेंशन के नाम से जाना जाता है। अगला है कि कान्हा को कान्हा को किस वर्ष में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया? कान्हा को जो है सत्रह सौ तिहत्तर में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। और कान्हा नेशनल पार्क जो कि एक जून उन्नीस सौ पचपन को बनाया गया। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में स्थित है। पार्क में जो है बंगाल टाइगर, भारतीय तेंदुआ, भालू, बरसिंगा एवं चिनकारा ये सभी जो है इस टाइगर में रहते हैं। कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से कैलाश सांखला को जाना जाता है। अगला है, अगला प्रश्न नंबर है तिरसठ, भारत में वायु प्रदूषण जो कि निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम कब लागू किया गया? भारत में वायु अधिनियम की बात करें तो ये जो है भारत में उन्नीस सौ इक्यासी में लागू किया गया। उन्नीस सौ इक्यासी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि इंसेलबर्ग इंसेलबर्ग स्थलाकृति का निर्माण जो है निम्न में से किसके कारण होता है? इसका निर्माण जो है पवन के अपरदन क्रिया से होता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पवन के अपरदन क्रिया से। इंसेलबर्ग एक जर्मन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है द्वीपीय पर्वत। पवन के अपरदन क्रिया से जब कोमल चट्टानी जो है संरचना घिसकर समतल हो जाता है तथा कठोर चट्टानों के अवशेष जो है कहीं कहीं टीले के रूप में नजर आता है, तो इसे जो है इसेलबर्ग कहते हैं। अगला है कि अश्व अक्षांश में अश्व अक्षांश से विश्व विषुवत प्रदेश की ओर प्रभावित स्याही सॉरी प्रभावित अस्थायी हवा को क्या कहते हैं? इसे जो है प्रभावित। अगला प्रश्न है अश्व अक्षांश से विषुवत प्रदेश की ओर प्रभावित अस्थायी हवा को क्या कहते हैं? इससे प्रभावित अस्थायी हवा की बात करें तो ये जो है व्यापारिक हवा कहलाती है। व्यापारिक हवा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अश्व अक्षांश से विषुवत प्रदेश की ओर प्रभावित अस्थायी हवा को व्यापारिक हवा या फिर ट्रेड वाइंड कहते हैं। और भूमध्य रेखा के उत्तर एवं दक्षिण के लगभग जो है तीस से पैंतीस अक्षांश में, तीस से पैंतीस डिग्री अक्षांश में ये जो है अस्थित उष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब वाले क्षेत्र हैं जो कि अश्व अक्षांश कहलाते हैं। यह जो है उपोष्णकटिबंधीय उच्च क्षेत्र शांत हवाओं एवं कम वर्षा के लिए पाए जाते हैं। अगला है, अगला प्रश्न है कि किस आयरिश लेखक ने उपन्यास जो कि पैगंबर सॉन्ग के लिए बुकर पुरस्कार दो हज़ार तेईस जीता है? पैगंबर सॉन्ग के लिए आयरिश लेखक की बात करें बुकर पुरस्कार दो हज़ार तेईस जीतने वाले ये जो है पॉल लिंच है। पॉल लिंच ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी में जोड़ा गया है? बैजबॉल की बात करें तो इसे जो है कोलिंस डिक्शनरी में जोड़ा गया। कोलिंस ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि हाल ही में आयोजित एंथुरियम उत्सव किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? एंथुरियम उत्सव की बात करें ये जो है मिजोरम के प्रमुख उत्सव है। मिजोरम ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आदि पेरुक्कू उत्सव जो कि तमिलनाडु की है। चचिन ग्रेंजिंग ग्रेंजिंग उत्सव जो कि अरुणाचल प्रदेश के है। चिखल कालो उत्सव जो कि गोवा के है और विस्तता महोत्सव जो कि जम्मू कश्मीर का है। अगला है, अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस शहर में भारत का पहला नैनो लिक्विड जो कि डीएपी फर्टिलाइजर्स प्लांट शुरू किया गया है? ये जो प्लांट शुरू किया गया है ये गांधीनगर में किया गया है। गांधीनगर जो कि गुजरात में पड़ता है। यहाँ पे जो है हाल ही में पहला नैनो लिक्विड डीएपी जो कि फर्टिलाइजर्स प्लांट शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 का रसायन क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो आप लोग जो है नोबेल पुरस्कार को जरूर याद करके जाइएगा क्योंकि हर एक एग्जाम में नोबेल पुरस्कार से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं।
2023 का रासायनिक क्षेत्र, रसायन क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है ये दिया गया है Moungi G Bawendi, Louis E Brus और एलेक्सी आइस, इनमें से सभी हो जाएगा ऑप्शन डी सही, क्योंकि इन तीनों को जो है रसायन के क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला है। भौतिक के क्षेत्र में जो है Pierre Pierre Agostini, Ferenc Krausz, Anne L L'Huillier, इन तीनों को जो है भौतिक के क्षेत्र में मिला है। और कैटालिन कारिको, ड्रू विस्मैन को जो है चिकित्सा क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 मिला है। अगला प्रश्न है स्टेट्यू ऑफ वननेस शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची जो है प्रतिमा ये किस राज्य में बनाया गया है? ये जो बनाया गया है ये मध्य प्रदेश में बनाया गया है। मध्य प्रदेश ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2022 में मध्य प्रदेश राज्य मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित इस परियोजना को जो है आचार्य शंकर सांस्कृतिक एकता न्यास और जो है मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम के मार्गदर्शन से जो है इसका विकसित किया गया है, यानी विकास किया गया है। अगला है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नए भारत के लिए जो है नई शिक्षा नाम से राष्ट्रीय शिक्षा अभियान की शुरुआत की है। ये किस राज्य में की है? ये जो किए हैं ये उड़ीसा राज्य में किए हैं। उड़ीसा ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने नवंबर 2023 में उड़ीसा के संबल संबलपुर में जो है संबलपुर के ब्रह्म कुमारियों के एक शिक्षा अभियान जो कि नए भारत के लिए नई शिक्षा की शुभारंभ किया है। इस अभियान के परिकल्पना मूल्यों को विकसित करने और जो है बेहतर समाज के लिए छात्रों को चेतना के उत्थान के उद्देश्य से जो है ये की गई है। अगला है कि भारत की जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश कौन है? भारत के जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश की बात करें ये जो है मॉरिशस है। मॉरिशस ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मॉरिशस भारत के जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश है जिसमें जो है मॉरिशस के लोगों को बेहतर गुणवत्ता वाली मेड इन इंडिया नेटरिक जो है दवाएं उपलब्ध होगी। अगला है कि अदिति योजना निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है? अदिति योजना की बात करें इसका संबंध जो है रक्षा क्षेत्र से, रक्षा ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 75 कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच जो है द्विपक्षीय समुद्र अभ्यास समुद्र लक्ष्मण शुरू हुआ है? समुद्र लक्ष्मण की बात करें तो ये जो है भारत और मलेशिया के बीच हुआ है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और मलेशिया। फ्रेंड हमने जो है आज के इस वीडियो में टोटल 75 Gk Gs प्रश्न को डिटेल के साथ कवर कराया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। साथ ही आप लोगों को दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर करना है और अगर आप लोग अभी तक पिछले रिवीजन नहीं किए पिछले वीडियो को तो सभी वीडियो का रिवीजन भी कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड अब हम लोग सेट नंबर 15 में जो कि लास्ट सेट है एडुटेरिया पब्लिकेशन का, अब हम लोग अगले सेट में मिलेंगे सेट नंबर 15 में। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, अब हम लोग अगले सेट में मिलेंगे। जय हिंद।